तो दोस्तों आप लोग सुने होंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तरफ से जो ordnance factory board है उसे विभाजित करके 7 नए कंपनियों का गठन किया गया है। और दोस्तों ये डिसीजन जहां पे आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को आगे बढ़ाने के लिए और ordnance factory board के पास्ट के नाकामियों को दूर करने के लिए उठाया गया, तो वहीं पे अब बताया जा रहा है कि नए कंपनियों को करीबन 65,000 Crore रुपए के ऑर्डर प्लेस किया गया है। दोस्तों हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा आयोजित एक प्रोग्राम में कई सारे महत्वपूर्ण बातों का खुलासा किया गया है, जिनमें उनके द्वारा ये भी बताया गया है कि कैसे जो नए 7 कंपनियों का गठन किया गया है उन्हें 65,000 Crore रुपए के ऑर्डर दिया गया है। जानकारी के मुताबिक ordnance factory board को मिलने वाले जो पेंडिंग ऑर्डर्स थे वो अब इन सातों कंपनियों में दिया गया है ताकि इन कंपनियों को उनका मकसद दिया जा सके। दोस्तों बेसिकली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से ordnance factory board को डिसॉल्व करके 7 कंपनियों का गठन किया गया है। उन्हें Munition India Limited, Armoured Vehicle Nigam Limited, Advance Weapon and Equipment India Limited, Troops Comfort Limited, Yantra India Limited, India Optel Limited और Gliders India Limited के नाम से पहचाना जाता है। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि ये जो कंपनीज है ये 1 अक्टूबर से ही बिजनेस शुरू कर चुका है। इन सभी कंपनियों में अब इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के इस्तेमाल के इक्विपमेंट जैसे कि ammunition, gun system, armoured vehicle और अन्य वस्तुओं का निर्माण होगा। दोस्तों दूसरी तरफ अगर भविष्य के गोल को देखा जाए तो भारत के द्वारा अभी से ही बहुत बड़े प्लान के तहत आगे बढ़ा जा रहा है और डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को कैसे आगे बढ़ाया जा रहा है उसके ऊपर भी जानकारी देते हुए बताया गया है कि 2024 तक डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा करीबन 1.75 लाख Crore रुपए के एरोस्पेस डिफेंस गुड को निर्माण करके टर्नओवर करने का इरादा बनाया गया है, जबकि इसमें से करीबन 35,000 Crore रुपए के इक्विपमेंट ऐसा होगा जिसे भारत एक्सपोर्ट करेगा। दोस्तों ordnance factory board के बारे में मैं अगर आपको बताऊं तो ये भारत के सबसे पुराने इंस्टीट्यूटों में से एक था। ब्रिटिश राज के दरमियान भारत में हथियारों के मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए इसका गठन अंग्रेजों के द्वारा ही किया गया था और इंडिया के इंडिपेंडेंट के बाद इसे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही परिचालन किया जा रहा था। बेसिकली ये जो संस्था है ये भारत में हथियारों का निर्माण कर रहा था और इसके अंतर्गत करीब करीब 41 अलग अलग इंस्टीट्यूट और फैक्ट्रीज था। ordnance factory board के अंतर्गत कई तरीके के रिसर्च लैब भी था, लेकिन दोस्तों अगर इसके परफॉर्मेंस को देखा जाए तो बीते कुछ सालों में इसका कोई महत्वपूर्ण परफॉर्मेंस नहीं था। खास करके साल दर साल डिले और इक्विपमेंटों को मैन्युफैक्चर करने का धीमा रफ्तार ordnance factory board के रेपुटेशन साल दर साल घटा रहा था। और ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तरफ से इसे डिसॉल्व करके 7 नए कंपनियों का गठन करने का जो निर्णय लिया गया है वो बेसिकली भारत के डिफेंस इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग के सेक्टर को और मजबूत करेगा और साथ ही साथ जो ordnance factory board के फेलियर था उसे भी रिकवर करने में मदद करेगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।